Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ आलू पालक की बहुत चटपटी सब्जी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। आशा करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आएगी। आलू पालक की रेसिपी बनाने के लिए मैंने इसे 250 ग्राम फ्रेश पालक ले लिया है, धो के साफ़ करके इसे ले लिया है। अभी हम इसे बारीक कट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने कितना बारीक कट कर लिया है पालक को, इसी तरह से कट कर लीजिएगा। अभी एक कढ़ाई गैस पर चढ़ा देंगे, उसमें दो बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा, हाफ चम्मच काला सरसों और हाफ चम्मच जीरा का तड़का लगा देंगे। तड़का अच्छे से चटकते ही दो सूखी लाल मिर्च डालेंगे। इसका फ्लेवर सब्जी में बहुत अच्छा आएगा। अभी मैंने आठ से दस लहसुन के कली को इसे दरदरा कूट लिया है, इसे हल्का ब्राउन होने देंगे। इसके बाद मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज को इसे बारीक काटा है, इसे ऐड कर लेंगे और ब्राउन होने तक सारी चीज़ों को फ्राई कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, प्याज लहसुन ब्राउन हो चुका है। अभी हम इसमें आलू ऐड करेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, आप कच्चा आलू ऐड कर सकते हैं। मैंने बॉयल करके आलू को ऐड किया है। छोटे छोटे आलू जो आजकल मार्केट में मिलते हैं वो लिया है मैंने, और उससे पहले बॉयल कर लिया और उसे सब्जी में मिक्स किया है। अभी हम हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, एक चम्मच के करम करीब लाल मिर्च पाउडर, तीखा आप अपने अकॉर्डिंग रखिएगा, और अच्छे से आलू के साथ हल्दी और मिर्च को मिला लेंगे और एक से दो मिनट तक इसे अच्छे से फ्राई करेंगे ऑयल में। अभी मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को ऐसे फाइनली चॉप करके काटा है, वो डाल दिया है। स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढक्कन लगाकर दो से तीन मिनट के लिए कुक करेंगे ताकि टमाटर हमारा अच्छे से गल जाए। दो से तीन मिनट के बाद फ्रेंड्स देखिए टमाटर हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है। अभी एक बड़े चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर डाल देंगे और मसालों के साथ आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हम जो पालक को बारीक काट के रखा था उससे ऐड करेंगे, क्योंकि साग पकने में ज़्यादा समय नहीं लेता, इसलिए मैं लास्ट में ऐड कर रही हूँ। अभी सारे चीज़ों को आलू के साथ पालक को अच्छे से मिला लेंगे और ढक्कन लगाकर तीन से चार मिनट के लिए कुक करेंगे। फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखिएगा। अभी देखिए फ्रेंड्स, पालक में से कितना ज़्यादा पानी निकला है।
अभी हमारा सब्जी जो है अच्छे से बन चुका है आलू और पालक की। अभी हम एक चम्मच गरम मसाला ऐड कर देंगे और सब्जी में अच्छे से मसालों को मिला लेंगे। सब्जी को सर्व करने से पहले थोड़ा सा हम तड़का लगाएंगे। एक बड़े चम्मच घी को मैंने गरम कर लिया है, उसमें बारीक कटे हुए लहसुन डाला है और एक चम्मच के करीब मैंने सफ़ेद तिल डाला है। सफ़ेद तिल को अच्छे से अच्छे से मिला लेंगे और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। और तड़के को हम सब्जी के अंदर मिक्स कर लेंगे। अब बिना तड़के के भी सब्जी बहुत टेस्टी लगती है दोस्तों, पर तड़का लगाने से और भी ज़्यादा टेस्टी बनता है ये पालक आलू की सब्जी। चाहे पूरी पराठा किसी के भी साथ आप सर्व कीजिए, बहुत टेस्टी लगता है। मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने आलू पालक की सब्जी को सर्व कर लिया है। अगर मेरा रेसिपी आप सबको पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और जो चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो को एंड तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद।